Hello my dear students, मैं हूं मीनू श्रीवास्तव और आज हम डिस्कस करेंगे जनरल कंसिडरेशन के जो नेक्स्ट प्रोसीजर है उसके बारे में। अभी तक हमने inoculum preparation और उससे पहले की स्टेप्स पढ़ ली थी कि कैसे हम strain development करते हैं, कैसे हम स्ट्रेन आइसोलेट करते हैं। Now come to the culturing. Culturing में हमने कहा है कि हम दो मेथड्स जो है मेनली प्रेफर करते हैं, semi solid culture and submerged culturing. Semi solid culture और submerged कल्चर के अंदर हम जो स्पेसिफिक मेथड्स हैं वो कैसे प्रोसीड करते हैं वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं semisolid culturing की। Semi solid culturing basically semi solid word क्या कहता है? ऐसा culturing जिसमें थोड़ा सा आ, ना तो आ, ऐसा culture media जो कि ना तो सॉलिड हो और ना ही लिक्विड हो, सेमी सॉलिड हो, यानी एक जेल या पेस्ट जैसी कंसिस्टेंसी हो, ठीक है। तो अगर आपने लैब में माइक्रोबायोलॉजी के प्रैक्टिकल्स किए हैं तो वहाँ पर आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि अगर आपने agar पेट्री प्लेट्स वगैरह बनाई हैं या जो है अगर आप बनाएं तो उसमें आप देखिएगा कि जो agar की कंसिस्टेंसी होती है जब लिक्विड में होती है तो वो बिल्कुल लिक्विड सॉल्यूशन होता है, लेकिन जब आप उसको कूल कर लेते हैं तो वह ऐसा पेस्ट जैसी कंसिस्टेंसी हो जाती है, यानी कि वैसा एक जेल जैसा बन जाता है। तो उस कंसिस्टेंसी को हम बोलते हैं सेमी सॉलिड। तो यहाँ पर जो है सेमी सॉलिड culturing के अंदर हम जो है सेमी सॉलिड media ही प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है। तो सेमी सॉलिड media प्रिपेयर कर रहे हैं यहाँ पे और उसके अंदर हम agar को प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर agar की कंसंट्रेशन जनरली 0.5% होती है। 0.5% मतलब कि जो है 100 में 0.5 ग्राम, ठीक है। अगर 100 ml अगर आप वाटर ले रहे हो तो वहां पर 0.5 ग्राम आपको agar लेना है, ठीक है। या हो सकता है कि उससे भी कम हो, लेकिन जनरली वैसे जो अगर आप agar media लेते हो तो वहां पर आपके पास प्रॉपर ये कह सकते हैं कि प्रॉपर तरीका होता है या प्रॉपर लेबल्ड होता है कि इसमें इतने में ml water में आपको इतना ऐड करना है, ठीक है। Now come to the, अब यहाँ पर क्या करते हैं कि आपने सपोज that कि जैसे 100 ml में 0.5 ग्राम मिला लिया, अब वो उसको आपने अच्छे से डिसॉल्व कर लिया। अब उस media को आपको क्या करना है, स्टरलाइज करना है। क्यों? क्योंकि आपने जिस राउंड बॉटम फ्लास्क में, जैसे आपने ये जो है राउंड बॉटम फ्लास्क में आपने जो है इसको मिला लिया और जो है यहाँ पर media आपने बना लिया, लेकिन अब इसके ऊपर एल्यूमिनियम फॉइल से कवर करके अब इसको आपको स्टरलाइजेशन पे भेजना है। एल्यूमिनियम फॉइल नहीं होती है अगर लैब में तो उसमें वहाँ पर कोई ऐसी घबराने वाली बात नहीं है। वहाँ पर आपके पास कोई भी पेपर है तो वहाँ पर उसको पेपर से करके उसको उसके ऊपर पेपर करके और उसको या तो थ्रेड से बांध दीजिए या उसको रबर बैंड लगा दीजिए, ठीक है। तो वो भी एक सिंपल मेथड हो जाता है, वहाँ पर आपका एल्यूमिनियम फॉइल का खर्चा भी बच जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप स्टरलाइज करेंगे उसको ऑटोक्लेव को। स्टरलाइजेशन ज़रूरी क्यों है?
क्योंकि media के अंदर हो सकता है कि जो वाटर लिया है आपने पानी में डिजोल्व करेंगे agar को, तो वहाँ पर हो सकता है कि कोई ऐसी चीज़ हो, आ, या उसमें कोई जर्म्स गिर गए हों, कोई भी सराउंडिंग की वजह से उसमें अगर अनस्टरलाइजेशन डेवलप हो गया है तो वो आपके कल्चर को अफेक्ट करता है। यहाँ पर एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि इस media को प्रिपेयर करते समय यहाँ इसमें राइस ब्रेन या वीट ब्रेन डाला जाता है। ब्रेन या ये चीज़ होती है भूसा, ठीक है, तो ये ये चीज़ इसमें ऐड करते हैं। पहले ऐड की जाती थी, आजकल प्रिपेयर्ड मिलता है, ठीक है, तो अब अलग से ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये स्पेसिफिक media जो होता है वो स्पेसिफिक microorganism को ग्रो करने के लिए एक सुटेबल मीडियम या सुटेबल इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है। अब यहाँ पर स्टरलाइजेशन के बाद यहाँ पर आप इस स्टरलाइज्ड media को जो मेटल ट्रेज हैं, मेटल ट्रेज ऐसी बड़ी बड़ी ट्रेज होती हैं, अगर आपने आइस जमाने वाली ट्रेज देखी हैं तो उस तरह की ट्रेज होती हैं और इनकी डेप्थ करीबन वन से टेन सेंटीमीटर होती है। इन ट्रेज को सबसे पहले आप स्टरलाइज करोगे। स्टरलाइज करने के लिए इनको भी आप जो है या तो अल्कोहल से वाइप कर लेंगे, ठीक है, और उसके बाद जो आपके पास जो media है वो आप इसके अंदर डालोगे। Then the culture media, आप वो कल्चर media इसके अंदर जो है the media is spread on the spread, या आप पोर भी बोल सकते हो, स्प्रे की जगह पोर वर्ड भी सही है, ठीक है। अब उस कल्चर media को आप सॉलिडिफाई होने देंगे। जब ये कल्चर media सॉलिड, जब आप ठंडा करेंगे तो ये थोड़ा सा सॉलिडिफाई होगा, मतलब सेमी सॉलिड कंसिस्टेंसी में आएगा, ठीक है। अब आपके पास जो माइक्रोबियल कल्चर है, जो आपने inoculum तैयार कर रखा है, वो inoculum आप इसके अंदर डालेंगे, ठीक है। यानी कि ये जो आपकी ट्रेज हैं, ये सपोज it की जो आपकी बड़ी बड़ी ट्रेज हैं, इन ट्रेज के अंदर जो आपने media डाल दिया है, ये जो आपने media डाल दिया है, इसके ऊपर वो जो माइक्रोबियल कल्चर है वो आप जो है एक एक या दो दो एम एल जो आपने प्रिपेयर कर रखे हैं, या तो आपने agar प्लेट पे प्रिपेयर कर रखे हैं तो वो आप इनोकुलेटिंग लूप से यहाँ पर स्ट्रिकिंग कर देंगे, या अगर आपने लिक्विड media में प्रिपेयर कर रखा है तो वन एम एल या और भी कम media जो है वो आपके अंदर, आप इसके अंदर पोर कर देंगे, ठीक है। इसके अंदर आपने इंट्रोड्यूस कर दिया। नाउ अब media का पीएच बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि हर माइक्रोब्स के लिए स्पेसिफिक पीएच होना ज़रूरी है according to the microorganism. ये वर्ड है पूरा microorganism में कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। अब पीएच आजकल एडजस्ट करना पड़ता है, पीएच पहले एडजस्ट करना पड़ता था, लेकिन आजकल जो प्रिपेयर्ड मीडियाज आते हैं उसमें सिर्फ आप जो है पानी में उसको डिजोल्व करो, उसको सॉलिडिफाई कर, आ, पानी में डिजोल्व करो, स्टरलाइज करो, सॉलिडिफाई करो, then आप media में आप माइक्रोबियल कल्चर इंट्रोड्यूस कर दो और सीधे अब उसको क्या कर दो, आप उन कल्चर प्लेट को इंक्यूबेटर पे रख दो। इंक्यूबेटर्स जो होते हैं, इंक्यूबेशन यानी कि वो टेम्परेचर होता है जिस इंक्यूबेशन में आप टेम्परेचर को सेट करते हैं और उस टेम्परेचर पे माइक्रोब्स क्या करते हैं, ग्रोथ करते हैं, और for a particular time duration के लिए रखा जाता है। करीबन ये टाइम ड्यूरेशन 24 से 48 घंटे तक का होता है, 24 से 48 घंटे तक का होता है, लेकिन बहुत कम कल्चर 24 से 48 घंटे में ही प्रिपेयर हो पाते हैं। कई बार culturing के लिए इसमें आप देखेंगे कि आपको जो है 3 से 4 दिन का टाइम भी लगता है, ठीक है। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि एक या दो दिन में कल्चर प्रिपेयर हो जाए, यहाँ पर डिपेंड करता है कि आपका मी-, जो media किस तरीके का है और डिपेंड करता है कि आपका माइक्रोबियल स्पीसीज किस तरीके की है, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, semisolid culturing हो गई। Semisolid culturing में आजकल ये ना पीएच एडजस्ट करना पड़ता है, आपको सिर्फ जो प्रिपेयर्ड मीडियाज आते हैं उनको आप प्रिपेयर करेंगे। जैसे अभी मैं कुछ मीडियाज़ के नाम, अ, जो है मैं आपको देख के बता देती हूँ, तो वो जो स्पेसिफिक मीडियाज़ होते हैं वो अगर आप डालें तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा, अ, जो है बेनिफिट, अ, अगर वो media अगर आप इंट्रोड्यूस करें तो उसमें जो है, अ, सिर्फ आपको बताया जाता है कि इतनी क्वांटिटी आप इतने एमएल में डिजोल्व कर लें और आपका काम हो जाता है। जैसे इसमें लिखे हुए हैं, मैंने कुछ नोटिस किए हैं कुछ media, जैसे आ, मैं कहाँ लिखूँ, यहाँ लिख देती हूँ। जैसे ई फॉर ई कोलाई के लिए E coli, A T C C two five nine two, A T C C two five nine two, ये एक स्पेसिफिक media है ई कोलाई के लिए, आप लिख सकते हैं इसमें। साल्मोनेला टाइफी के लिए, अ, जो है स्पेसिफिक मीडियाज जो है साल्मोनेला टाइफी के लिए, साल्मोनेला टाइफी के लिए यहाँ पर जो media है A T, A T C six five, A T C six five three nine, ये semisolid मीडियाज हैं जो कि स्पेसिफिक microorganism के लिए प्रेफर किए जाते हैं, ठीक है। उसमें ना आपको पीएच एडजस्ट करने की ज़रूरत है ना कोई और काम करने की ज़रूरत है, सिर्फ स्पेसिफिक क्वांटिटी को आपको वाटर में डिसॉल्व करके स्टरलाइज करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर उसकी ग्रोथ होने दी जाती है। अब हम इस semisolid culture media के कुछ एडवांटेजेस पढ़ लेते हैं। इसके एडवांटेजेस ये हैं कि इसके अंदर जो इन्वेस्टमेंट है वो बहुत कम होता है, आपको media प्रिपेयर करना है, इंक्यूबेटर आपको लगभग हर लैब में मिल जाता है, ठीक है। या इसमें जो यील्ड है वो भी हाई होती है और ये खास तौर से उन microorganism के लिए प्रेफरेबल होता है जो कि फर्मेंटेशन, यानी कि अभी हम semisolid के बाद जो submerged culturing देखेंगे उसमें हम फर्मेंटेशन ही पढ़ने वाले हैं, तो इसमें submerged culturing जिनमें प्रेफर नहीं हो पाती उनके लिए ये मेथड बहुत सही होता है, ठीक है। लेकिन इसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, प्रोज एंड कॉन्स सब जगह हैं। ये एक तो स्पेस बहुत ज़्यादा घेरता है, दूसरा इसमें ये लेबोरियस प्रोसेस है क्योंकि सारा प्रोसेस क्या हो जाता है कि आपको पूरा प्रॉपर तरीके से ध्यान रखना पड़ता है, उसमें कितना डिजॉल्व करना है, कैसे करना है। इसके बाद इसकी जो हैंडलिंग है वो काफ़ी कुछ मैनुअल हैंडलिंग है कि अगर कोई टेम्परेचर चेंज हो रहा है तो आपको देखना पड़ेगा, यानी आपको हर समय अटेंटिव रहना पड़ेगा, ऑटोमेटेड प्रोसेस ये नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका submerged, sorry semisolid culturing complete होता है।
नाउ अब हम स्टार्ट करेंगे सबमर्ज culturing. सबमर्ज culturing के बाद हमारा इसमें लास्ट टॉपिक बचेगा, that is known as a processing. तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं सबमर्ज culturing. अभी तक हमने बात की है semisolid culturing की, अब हम बात कर लेते हैं सबमर्ज culturing की। सबमर्ज culturing अगर आप बोलना चाहें तो बेसिकली ये एक तरीके का फर्मेंटेशन प्रोसेस है, एक तरीके का क्या, यह है ही फर्मेंटेशन प्रोसेस, ठीक है। इसे आप बायो प्रोसेस टेक्नोलॉजी भी बोल सकते हैं। इसके अंदर आप microorganism को culturing करते हैं फर्मेंटर के अंदर, ठीक है। यहाँ पर आप microorganism को किसके अंदर culturing करते हैं, एक फर्मेंटर के अंदर culturing करते हैं और ये प्रोसेस कहलाता है फर्मेंटेशन, ठीक है। फर्मेंटेशन में भी डिफाइन, अब फर्मेंटेशन की डेफिनेशन पढ़ लीजिए। वैसे आपके फिफ्थ यूनिट के अंदर पूरा फर्मेंटेशन बिल्कुल डिटेल में है, लेकिन यहाँ पर एक हम इनिशियल इंट्रोडक्शन पढ़ लेते हैं। Fermentation may be defined as the process of growing a culture of microorganism. M dot O को आपको पता है मैं क्या लिखती हूँ, microorganism, ठीक है, यानी microorganism को मैं एम डॉट ओ लिखती हूँ। Microorganism in a nutrient media and thereby converting feed into desired end product. इसका मतलब ये है कि फर्मेंटेशन वो प्रोसेस है जिसमें microorganism को एक कल्चर media में ग्रो करवाया जाता है, इन्हें ग्रो करवाया जाता है किसी न्यूट्रिएंट media में, ठीक है। और यहाँ पर वो कल्चर media को या उस न्यूट्रिएंट media को, यानी उस फीड को जो हमने उसको फीडिंग करी है, जो हमने उसको खिलाया पिलाया है, उसको वो एक डिजायर्ड एंड प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। अब यहाँ पर एक फर्मेंटर की एक मैंने स्ट्रक्चर बनानी चाहिए है कि एक बेसिक स्ट्रक्चर, वैसे एक फर्मेंटर में बहुत सारा प्रोसीजर होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो वो एक डायग्राम में आना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है, फिर भी मैंने कोशिश की है। Fermenter is a cylindrical device. Fermenter क्या होता है, एक तरीके का सिलेंड्रिकल डिवाइस है। अगर इसको आप समझें तो एक आपका एक बड़ा सा वेसल टाइप सा होता है जिसमें प्रोसेस जो होगा वो पूरा ऑटोमेटिक प्रोसेस होता है। इसके अंदर फर्मेंटर के अंदर जो media आप डालते हैं वो प्रॉपर media होता है, यानी कि उसमें जो न्यूट्रिएंट media होता है वो इंड्यूसर और इनहिबिटर्स के साथ डाला जाता है। इंड्यूसर्स और इनहिबिटर्स क्या होते हैं? इंड्यूसर्स वो एलिमेंट्स होते हैं या वो सब्सटेंस होते हैं जो कि microorganism को डिजायर्ड प्रोडक्ट में या डिजायर्ड एंड प्रोडक्ट में कन्वर्ट करने के लिए इनिशिएशन प्रोवाइड करते हैं या उसे आ, कह सकते हैं इंड्यूस करते हैं, ठीक है। और इनहिबिटर्स वो एलिमेंट होते हैं जो कि नॉन डिजायर्ड प्रोडक्ट्स को बनने से रोकते हैं। समझ में आ रही है बात कि अगर न्यूट्रिएंट media में हमने इंड्यूसर्स लगाए हैं तो इंड्यूसर्स क्या होते हैं? इंड्यूसर्स वो एलिमेंट होते हैं जो कि किसी भी एंड प्रोडक्ट सही मतलब कि सही एंड प्रोडक्ट को बनने के लिए इनिशिएशन देते हैं, ठीक है। और इनिबिटर्स क्या होते हैं कि जो गलत एंड प्रोडक्ट है या कुछ और दूसरा एंड प्रोडक्ट बन रहा है उसको बनने से रोकते हैं, ठीक है। मतलब हमारा प्रोसेस को एक सही डायरेक्शन में लेके जाते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ आपके इंड्यूसर्स जो है ऐड किए हैं, जैसे इन्वर्टर्स एंजाइम के लिए यहाँ पर ये एंजाइम है और ये आपके इंड्यूसर्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे अगर इन्वर्टेज एंजाइम रिसीव करना है तो उसके लिए इंड्यूसर होता है सुक्रोज, अगर एमाइलेज एंजाइम करना है तो उसके लिए इंड्यूसर होता है स्टार्च, अगर एंजाइम आपका लाइपेज है तो उसके लिए इंड्यूसर होता है आपका फैटी एसिड, और यहाँ इंड्यूसर है, है ना, ये इंड्यूसर्स हैं सारे, ठीक। और अगर लाइपेज है तो उसके लिए इंड्यूसर होता है आपका फैटी एसिड, अगर बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम है तो उसके लिए गैलेक्टोसाइड्स जो होते हैं वो आपके गैलेक्टोसाइड्स जो होते हैं वो आपके इंड्यूसर्स का काम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस फर्मेंटर को हम क्या करते हैं कि प्रॉपर, इसको मैं यहाँ से समझाती हूँ, एक फर्मेंटर को आप प्रॉपर media से विद इंड्यूसर या इनहिबिटर के साथ जो है इनोकुलेट करते हैं, उसके अंदर डालते हैं, इंट्रोड्यूस कराते हैं, और फिर यहाँ पर जो प्रोसेस होता है वो पूरा ऑटोमेटिक प्रोसेस होता है। यहाँ पर इसका एक कैप लगाया दिया जाता है और यहाँ पर ये इसके ऊपर जो है वाटर जैकेट्स होती हैं। वाटर जैकेट्स यहाँ पर टेम्परेचर को कंट्रोल करती हैं, रेगुलेट करती हैं, ताकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा एक्सीड ना हो। क्यों? क्योंकि जब microorganism ग्रो करता है तो बहुत ज़्यादा अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड जनरेट होती है और उससे टेम्परेचर बहुत हाई मोड पे चला जाता है। तो यहाँ पर जो वाटर जैकेट होती है जिसमें पानी अंदर फिर पानी बाहर आता रहता है, बाहर एक जैकेट होती है जिसकी वजह से जो टेम्परेचर होता है वो कंट्रोल रहता है। इसके अलावा जो जब microorganism इसमें ग्रो करता है तो बहुत सारे फोम जनरेट होते हैं, यानी कि कभी आपने देखा होगा ना, ये सेम वही प्रोसेस है जैसे खमीर उठता है हमारे घर में। खमीर उठना देखा है कि कभी इडली वगैरह का खमीर उठा है या खमन ढोकले का खमीर उठा है तो बबल्स बनते हैं। जब भी कार्बन डाइऑक्साइड जनरेट होती है तो बबल्स बनते ही बनते हैं। तो वहां पर उस फोम को ब्रेक करने के लिए ऐसे बीच बीच में काफी जगह आपको इस तरीके से आपको फोम ब्रेकर्स मिल जाएंगे। ये फोम ब्रेकर्स क्या होते हैं, इनमें कई में नुकीले नुकीले से जो है इस तरीके के आ, कह सकते हैं कि आ, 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 तीर जैसे या कांटे जैसी स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। तो यानी कि प्रिकल्स जैसे, prickles, you can you can say they have the prickle like structure. Prickles को आप अचार मत बोलिएगा, वो पिकल होता है, ये प्रिकल मतलब कांटा, ठीक है। और उस कांटे से क्या होता है कि जो बबल्स जब ऐड उसके अंदर टकराते हैं तो वो टूटते हैं, तो ये फोम ब्रेकर कहलाता है। यहाँ पर टेम्परेचर को रेगुलेट करने के लिए टेम्परेचर कंट्रोल सिस्टम होता है।
इसके अलावा यहाँ पर ये जो इम्पेलर होता है, यहाँ पर मैंने लिखा है impeller to mix the liquid with microorganism. ये इस इम्पेलर को कंटिन्यू घुमाता जा, घुमाया जाता है। ये वही चीज़ है कि जैसे आप भगोनी के अंदर अगर आप कुछ चीज़ फेंट रहे हैं तो उसको अगर आप फेंट रहे हैं तो आप कैसे उसको, जो आपके हाथ में चम्मच है या बड़ी स्पून है उससे आप कंटिन्यू उसको फेंटेंगे। तो यहाँ पर ये जो इम्पेलर होता है ये एक तरह का फेंटनी ही बोल सकते हो या ग्राइंडर बोल सकते हो। तो वो क्या करता रहता है, मोटर के थ्रू उसको सेट कर दिया जाता है, उसका रोटेशन सेट कर दिया जाता है और वो धीरे धीरे जो है microorganism को उस न्यूट्रिएंट media के साथ मिक्स करता रहता है। ऐसा करना ज़रूरी क्यों है कि अगर सपोज that हमने microorganism इंट्रोड्यूस किए ऊपर से और यहाँ पर मिक्स वो ऊपर के ऊपर के ही जो मटेरियल उसको कन्वर्ट कर दिया, वो नीचे तक गया ही नहीं, तो क्या हो जाएगा, नीचे का जो न्यूट्रिएंट media है वो कन्वर्ट ही नहीं होगा जो हमारा डिजायर्ड प्रोडक्ट है। ठीक है, तो यहाँ पर इम्पेलर की हेल्प से उसको मिक्स किया जाता है ताकि प्रॉपर तरीके से जो है वो मिक्सिंग हो सके और microorganism प्रॉपर उस आ, आ, कल्चर में या उस न्यूट्रिएंट ब्रॉथ में या media में अच्छे से एम्बेडेड हो सके, आ, जा सके। ठीक है, इसके अलावा एयर स्पार्जर्स होते हैं। एयर स्पार्जर्स यहाँ होते हैं इस तरीके से, जो एयर स्पार्जर्स अगर मैं बनाऊँ तो वो इस तरीके से होते हैं, ये यहाँ पर इस तरीके से एयर स्पार्जर्स होते हैं ये। अब यहाँ से क्या होता है, ये यहाँ से एयर आती है, ठीक, तो ये यहाँ से जैसे एयर है, ठीक है, अब यहाँ से आपने एयर डाली है तो एयर क्या हो जाएगी, धीरे धीरे यहाँ पर धीरे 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 एयर के ऐसे बबल्स आते रहते हैं और एयर स्पार्जर्स भी क्या करते हैं, प्रॉपर मिक्सिंग में हेल्प करते हैं और इसके साथ साथ ऑक्सीजनस एनवायरनमेंट प्रोवाइड करते हैं उस microorganism को। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर वाटर जैकेट तो मैंने बताई थी आपको टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए होती है। तो ये हमारा कौन सा प्रोसीजर है, ये हमारा सबमर्ज्ड culturing है जिसमें बेसिकली फर्मेंटेशन को प्रोसीड किया जाता है और यहाँ पर microorganism को एक फर्मेंटर के अंदर डाल के न्यूट्रिएंट media के अंदर से डिजायर्ड प्रोडक्ट को रिसीव किया जाता है। अब हम पढ़ लेते हैं इसकी एडवांटेजेस, इसकी कुछ डिसएडवांटेजेस और इसके साथ साथ जो हमारा ला, लास्ट जो टॉपिक बचा है that is the processing. चलिए हम उस पर डिस्कस करते हैं। चलिए हम बात कर लेते हैं इसके एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस एंड लास्ट हमारा जो फोर्थ टॉपिक बचा था processing. इसके जो हमारा सबमर्ज culturing है उसके एडवांटेजेस हैं, एक तो हमें लेबर यानी कि हमारी मेहनत कम होती है, पूरा ऑटोमेटिक प्रोसेस है और यहाँ पर इन्फेक्शन की रिस्क बहुत कम होती है। क्यों? क्योंकि पूरा का पूरा एक बंद चैम्बर में ये प्रोसीजर होता है। ठीक है, तो ये तीन एडवांटेजेस हैं। इसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं, इसकी जो कॉस्ट होती है वो काफ़ी हाई होती है।
और अगर हमें स्मॉल स्केल पे प्रोडक्शन करना है तो वहाँ पर ये सुटेबल प्रोसेस नहीं है, यानी कि ये हमारा मेथड ऑफ चॉइस नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये स्मॉल स्केल के लिए एप्लीकेबल नहीं हो पाता है। इसके अलावा जो कॉस्ट होती है इसकी बहुत ज़्यादा हाई जाती है। ठीक है, लास्ट हमारा प्रोसीजर बचता है दैट इज़ द processing, यानी कि हमारे पास जो है वो तो आ गया है कि हमारे पास आ, हमारा प्रोडक्ट आ गया है, लेकिन अब हमारा प्रोडक्ट को हम रिकवरी कैसे करेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले जो processing है, processing में हम रिकवरी करते हैं प्रोडक्ट की, और इस पूरे प्रोसीजर को recovery and purification of product, इस चीज़ को हम बोलते हैं down stream processing. Down stream processing किसी भी फर्मेंट, ना केवल एंजाइम को ही बोलते हैं, अगर हम किसी भी फर्मेंटेशन प्रोडक्ट की रिकवरी कर रहे हैं, प्यूरिफिकेशन कर रहे हैं, then it is known as the downstream processing. ठीक है, तो recovery and the purification of product is called the downstream processing. ठीक है, इसमें सबसे पहले देखिए हमारे पास उस माइक्रोबियल कल्चर में न्यूट्रिएंट ब्रॉथ भी थे, बहुत सारा माइक्रोब भी था, तो वहाँ पर सबसे पहले हमारा काम होगा सेपरेशन का, यानी कि उसके अंदर हम सेल डेब्रीज, यानी कि जो सेल वगैरह मटेरियल्स पड़ा हुआ है उसको हमें सेपरेट आउट करना है, और वो सेपरेट आउट हम करते हैं with the help of filtration और सेंट्रीफ्यूगेशन। ठीक है, उसके बाद हमारे पास यहाँ पर क्या होता है, जो कई सारी सेल्स हो जाती हैं उनका जो न्यूक्लिक एसिड होता है वो न्यूक्लिक एसिड हमारी रिकवरी में कहीं ना कहीं इंटरफेरेंस करता है। The nucleic acid interference with the interfere with the recovery and purification of product. तो उस न्यूक्लिक एसिड को हमें रिमूव करना पड़ता है by the help by the adding of polycations. उसमें हम बहुत सारे कुछ स्पेसिफिक आयंस मिलाते हैं जिससे जो वो उन सेल्स का डीएनए है, आरएनए है, वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। ठीक है, और वो होते हैं पॉलीकैटायंस, जैसे पॉलीअमीन्स है, पॉलीइथाइलिन इमीन जो है, इस तरीके के जो पॉलीआयंस हैं वो इंक्लूडेड होते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर जो है यानी कि न्यूक्लिक एसिड को हम precipitate out, nucleic acid can be precipitated and removed by adding polycations, polyamines and polyethylamines. ठीक है, यानी न्यूक्लिक एसिड को हटाने के लिए हम ये सारी चीजें ऐड करेंगे। नाउ कम टू द, अब हमारे पास जो है सेल डेब्रीज अलग हो गई हैं, न्यूक्लिक एसिड अलग हो गया है, लेकिन अब हमारे पास जो एंजाइम आया है उसको हमें प्रेसिपिटेट आउट करना है ताकि एंजाइम बाकी सारे कचड़े से अलग हो जाए। ठीक है, तो enzymes आर प्रेसिपिटेशन, enzymes का प्रेसिपिटेशन किसकी हेल्प से करेंगे? बाय यूजिंग सॉल्ट। इसमें स्पेसिफिक सॉल्ट ऐड करेंगे, जैसे अमोनियम सल्फेट है, आइसोप्रोपेनॉल है, स्पेसिफिक जो एथेनॉल है, एसीटोन है, ये इस तरीके के सॉल्वेंट जो होते हैं अमोनियम सल्फेट, और इसके साथ साथ जो है स्पेसिफिक ये सब जो होते हैं ये आपके ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स होते हैं। ये कौन से होते हैं? आपके ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स हैं, और इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स को ऐड करके हम जो है हमारा एंजाइम प्रेसिपिटेट आउट करेंगे। एथेनॉल है, आइसोप्रोपेनॉल है, एसीटोन है, ये सब, ठीक है। अब ये सब करने के बाद हमारे पास जो एंजाइम आया है, अब हो सकता है कि उसमें अभी भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो जो हमें नहीं चाहिए, यानी कुछ अनडिजायर्ड प्रोडक्ट भी उसके साथ आ गए हों। तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, उसके लिए हम लिक्विड लिक्विड पार्टीशंस करते हैं। लिक्विड लिक्विड पार्टीशंस कैसे, कि यहाँ पर जो है to increase the concentration of desired enzyme, ठीक है, liquid liquid extractions. Liquid liquid extractions के लिए बहुत सारे मेथड्स हैं, जैसे डिस्टिलेशन मेथड है और उसके बाद आपका जो कॉलम एक्सट्रैक्शंस मेथड्स होते हैं वो आपकी लैब में आपको मिलते हैं और जो हाई टेक लैब्स होती हैं उनके अंदर ये आपको मिलता है बाकायदा, ठीक है। तो लिक्विड लिक्विड एक्सट्रैक्शंस किया जाता है, इज डन. और इसके साथ साथ इसमें पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल्स, मतलब कि लिक्विड लिक्विड एक्सट्रैक्शंस किया जाता है by adding the suitable solvents. तो वो सॉल्वेंट्स कौन कौन से होते हैं, बाय एडिंग और बाय यूजिंग पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल और पॉलीअमीन्स। ये अगर हम यूज करते हैं तो हमारा एंजाइम अदर सेल डेब्रीज और अदर लिक्विड प्रोडक्ट से सेपरेट आउट होता है, ठीक है। अब यहाँ पर हम फिर भी फाइनली अभी भी हमारा हम हमें तसल्ली नहीं हुई है, क्योंकि एंजाइम बहुत महंगी चीज़ है और बहुत ही अमूल्य चीज़ भी है, तो इसीलिए हम फिर से एक बार उसको सेपरेट आउट पे डालेंगे, सेपरेशन और प्यूरिफिकेशन। और इसके लिए हम सबसे मोस्ट एलिजिबल मेथड और मोस्ट कह सकते हैं कि जिस रिलायबल मेथड वो होता है आपका क्रोमेटोग्राफी, और उसको हम डालेंगे आप क्रोमेटोग्राफिक मेथड पे, और वो क्रोमेटोग्राफिक मेथड्स हैं आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी। मैंने सबके साथ क्रोमेटोग्राफी नहीं लगाया है, लास्ट में लगा दिया है। Ion exchange chromatography, size inclusions chromatography, affinity chromatography, hydrophobic chromatography, interaction and dye ligand chromatography, ठीक है। इन सभी में से जो आपकी साइज एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी है वो बहुत ज़्यादा रिलायबल मेथड है, यानी बहुत ज़्यादा एप्लीकेबल मेथड है। क्रोमेटोग्राफी करने के बाद अब फाइनली श्योरिटी हो जाती है कि हमारे पास जो प्रोडक्ट आया है वो हमारा डिजायर्ड एंजाइम प्रोडक्ट ही है। लेकिन अब फाइनली हो सकता है कि हम इसमें इसको अगर हम ड्राई सैशे के फॉर्म में डालें तो हमें जो है उसको कैरी करना आसान होगा, तो वहाँ पर इसको हम ड्राइंग मोड पे लेके जाते हैं और ड्राइंग मोड के लिए हम उसमें फिल्म इवोपरेटर्स और फ्रीज ड्रायर्स, जिन्हें हम लायोफिलाइजर्स भी कहते हैं, वो उन पे उनसे हम इसको ड्राई कर लेते हैं। एंड then last and इसमें हम करते हैं packing and the desired enzyme products are packed. तो यहाँ पर हमारा ये जो आपका प्रोडक्शन ऑफ एंजाइम का जो जनरल कंसिडरेशन है वो कंप्लीट होता है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। नाउ अब हम स्टार्ट करेंगे जो है आपका एमाइलेज और कैटालेज, इनका प्रोडक्शन जो है वो हम स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। चलिए, और अगर कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और अगर आपको लगता है कि कहीं मुझसे कोई मिस्टेक हो रही है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ताकि मैं अपने आप को इम्प्रूव कर सकूँ। Thank you.